राधे राधे। मैं कल बता रहा था उत्तम बुद्धि जिसकी होती है वो कैसा होता है, उसी विषय में और बता रहा हूँ कि जो पुरुष किसी से आसक्त नहीं होता और शुभ मिले या अशुभ मिले दोनों को प्रसन्नता और अप्रसन्नता से मुक्त होकर ग्रहण करता है। अर्थात शुभ में प्रसन्नता, अशुभ में अप्रसन्नता उसको नहीं होती और न तो द्वेष करता है। उसकी बुद्धि बहुत अच्छी होती है। और कछुआ देखा होगा तुमने, कछुआ एक खोल के अंदर, हड्डी की खोल होती है बड़ी सी, उसके अंदर कछुआ जीव रहता है। और जब वो चलना होता है तो अपने सिर को, अपने पैर को निकालता है और तब वो चलता है। तो जब चलने लग जाता है तो यदि कोई कौआ या कोई जीव जंतु या कोई बदमाश बच्चे आ जाएं तो अपने सिर को, पैर को, सबको अंदर समेट लेता है वो और अपने को इस तरह से सुरक्षित कर लेता है। इसी प्रकार से जो अपने अंगों को, जैसे कछुआ ने समेट लिया, ऐसे अपनी इंद्रियों के विषयों से इंद्रियों को जो सब प्रकार से खींच लेता, समेट लेता है, वो व्यक्ति बुद्धिमान होता है। अर्थात इंद्रिय के विषयों से इंद्रियों को अपनी ओर जो खींच करके उससे अलग हो जाता है। इंद्रिय विषयों को बाहर छोड़ दिया और इंद्रियों को अपने अंदर समेट करके कर लिया। जैसे जैसे कछुआ अपनी पूंछ को, सिर को, हाथ पैर को सबको अंदर कर लिया तो आघात से बच गया। ऐसे इंद्रिय विषयों को देखते ही जो अपने इंद्रिय गोलकों को, मन को, इंद्रियों को अंदर समेट लिया तो इंद्रिय विषय बाहर रह गए, उनसे बच गया। वो व्यक्ति बहुत समझदार होता है। श्री राधे राधे।